हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। बच्चों, शुरू करते हैं आज का अध्याय, माँ मुझको बंदूक दिला दो। यह एक कविता है। आप अपने देश के लिए क्या कर सकते हैं, जरा इस पर विचार जरूर कीजिएगा। आज का पाठ परिचय है। प्रस्तुत कविता में एक छोटे बच्चे की देश प्रेम की भावना को दर्शाया गया है। तो बच्चों, इस कविता में एक छोटे बच्चे की कैसी देश प्रेम भावना है उसके बारे में बताया है। आइए पढ़ते हैं कविता, माँ मुझको बंदूक दिला दो। माँ मुझको बंदूक दिला दो, मैं भी लड़ने जाऊंगा, सरहद पर बन फौजी मैं दुश्मन को मार भगाऊंगा। तो बच्चों, यह छोटा सा बच्चा अपनी माँ से कह रहा है कि माँ मुझे बंदूक दिला दो एक, मैं भी सीमा पर जाऊंगा और फौजी बनकर लड़ूंगा, दुश्मनों को हार भगाऊंगा। भगत सिंह आजाद में बनकर गीत देश के गाऊंगा, बस भारत माँ के कदमों में शीश मैं अपना झुकाऊंगा। छोटा सा बच्चा कह रहा है अपनी माँ से कि माँ, मैं भगत सिंह या आज़ाद बनकर देश के लिए लड़ूंगा, देश के गीत गाऊंगा, भारत माँ के कदमों पर मैं अपना शीश यानी अपना सर झुकाऊंगा। मैं अपने देश से बहुत प्यार करता हूँ और मैं देश की सेवा करना चाहता हूँ। जो पड़ी मुसीबत कभी किसी पर, मैं उसकी ढाल बन जाऊंगा। दुश्मन के अंत की खातिर मैं उसका काल बन जाऊंगा। बच्चा कह रहा है कि माँ मुझे बंदूक दिला दो, मैं मुसीबत में लोगों के काम आऊंगा, उनके आगे खड़ा रहूंगा और दुश्मनों को उनके अंत तक पहुंचाऊंगा, यानी उन्हें मार भगाऊंगा। ना दुखी किसी को होने दूंगा, मैं इतनी खुशियां लुटाऊंगा। तुझसे जो किया ये वादा, वो मैं मरते दम तक निभाऊंगा। तो यह छोटा सा बच्चा अपनी माँ से कह रहा है कि माँ, मैं किसी को दुखी नहीं होने दूंगा, किसी को परेशान भी नहीं करूंगा। मैं ऐसा बनूंगा कि मैं सबको सिर्फ खुश रखूंगा और मैं तुमसे जो वादा कर रहा हूँ उसे मैं मरते दम तक निभाऊंगा। बस मुझे एक छोटी सी बंदूक लाकर दे दो ताकि मैं देश के काम आ सकूं, देश के लिए लड़ सकूं दुश्मनों से।
तो बच्चों, ऐसी देश भावना हमें भी अपने अंदर लानी चाहिए, क्योंकि हमें देश को आगे बढ़ाना है। हमारा देश महान है और उसे महान बनाए रखना है। आशा करती हूँ कि आपको यह कविता समझ आ गई होगी। इसका अभ्यास आप स्वयं कीजिएगा।